दॉट्ट ब्राजील की रहने वाली मार्था और ये मुनानागर के रहने वाले अनंत दोनों एक साल पहले फेस्बुक से कॉन्टाक्ट में आए अनंत ने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी और मार्था ने एकसेप्ट की धीरे धीरे दोनों के बीच की दोस्ती प्यार में बदल गई मार्था ने अपने प्रेमी के पास भारत आने का फैसला लिया वह शदीशुदा है और दो बच्चों की माँ पती को इस बारे में बता नहीं सकती थी तो बिना बताये ही टूरिस्ट फ्वीजा पर ब्राजील से वाया दिली होते हुए प्रेमी के पास पहुँच गई दिली में मिली तो लोकेशन तो पती ने दर्ज कराई मिसिंग कम्प्लेइन दैश मार्था घर नहीं पहुची तो पती ने तलाश की लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला दैश पुलिस को कम्प्लेइन दी तो ब्राजील पुलिस ने जाच की इसमें पता चला कि मार्था टूरिस्ट फ्वीजा लेकर भारत गी है ब्राजील अमबेसी में कॉन्टाक कर उसकी लोकेशन ली गई दैश लोकेशन दिली तुगलक रोड थाना एरिया की आई वहाँ पर मिसिंग की रिपोर्ट दर्ज कर आई दिली पुलिस ने तलाश क्शुरू की पता चला कि मार्था सा धौरा में है दैश गुरुवार रात दिली पुलिस और ब्राजील अमबेसी के अधिकारी सा धौरा पहुँचे और मार्था से मिले दैश सा धौरा थाने में मार्था ने बयान दिया कि वह मर्जीस से यहाँ आई है राद को ही दिल्ली पुलिस और ब्राजील धूतावास के अधिकारी मार्था को अपने साथ लेकर रवाना हो गए 14 सितंबर को आई थी इंडिया देश मार्था टूरिस्ट वीजा पर भारत आई थी 14 सितंबर को दिल्ली पहुँच गई थी दिल्ली एरपोर्ट से अनन्त उसे लेने पहुँचा था देश अनन्त ने बताया कि इसके बाद वेह मार्था को अपने घर लिया आया अनन्त के प्यार के आगे उसकी फैमिली भी बेटे की खुशी के लिए जुग गए